Rakhi Sawant ने Karan Kundra पर टिकट टू फिनाले में लगाए संगीन आरोप। आखिरकार क्या है वो आरोप और क्या कहा है राखी ने करण को, आइए मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। अब आपको बता दूं कि well ticket to finale task के दौरान Rakhi Sawant, Karan Kundra, उमर रियाज, रश्मि देसाई, ये सारे के सारे वीआईपी मेंबर्स हैं और वीआईपी मेंबर्स को डिबेट टास्क को जज करना था और फाइनली चुनना था कि कौन सा पांचवा वीआईपी मेंबर बनेगा। ऐसे में सभी कंटेस्टेंट्स के साथ यानी कि नॉन वीआईपी मेंबर्स कर रहे थे डिबेट आपस में और चुना जाना था एक ऐसे कंटेस्टेंट को जो कि वीआईपी मेंबर्स के साथ इंक्लूड होना था। अब ऐसे में फिलहाल डिबेट के दौरान जहां देवोलीना ने तेजस्वी प्रकाश पर कई सारे इल्ज़ाम लगाए, वॉशरूम ड्यूटीज़ को लेकर उन्होंने ये कहा कि तेजस्वी अपनी ड्यूटी भी नहीं निभाती है और इन तमाम बातों पर जहां Karan Kundra ने दिया तेजस्वी प्रकाश का साथ, तो ऐसे में Rakhi Sawant ने साफ तौर पर कह दिया कि करण कहीं ना कहीं ये स्ट्रैटेजी कर रहा है और वो तेजस्वी को ही जिताना चाहता है। इस वजह से वो देवोलीना की बातों को नज़रअंदाज कर तेजस्वी प्रकाश की बातों को काउंट कर रहा है। ऐसे में अब आपको बता दूं कि आपसी सहमति से ये डिसीजन लेना था कि हालांकि कौन इस डिबेट में विनर बनना है। ऐसे में देखा जाए तो तेजस्वी और देवोलीना के बीच हुए इस डिबेट में करण, रश्मि, उमर सभी ने दिया तेजस्वी का साथ, तो मजबूरन Rakhi Sawant को भी देना पड़ा तेजस्वी प्रकाश का साथ। और ऐसे में राखी ये कहती हुई नजर आई कि तेजस्वी और करण के बीच जो झगड़े होते हैं वो सिर्फ दिखावटी होते हैं, असल में ये इनकी स्ट्रैटेजी होती है गेम में आगे बढ़ने की। तो देखा जाए तो वेल आपको बता दूं कि यहाँ पर Rakhi Sawant ने संगीन आरोप लगाए हैं साफ तौर पर कि करण जानबूझकर तेजस्वी प्रकाश को वेल वीआईपी मेंबर बनाने के लिए इस तरीके से कर रहे हैं। तो क्या आपको भी लगता है कि ये यूं Rakhi Sawant का आरोप लगाना Karan Kundra पर सही है या गलत? कमेंट करके ज़रूर बताएं। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें चैनल के साथ।